पुंडलिक वरदे हरी विठ्ठल श्री ज्ञानदेव तुकाराम पंढरीनाथ महाराज की जय।
प्रिय मित्रों, मैं आपका दोस्त Ganesh Avhad अब सभी मित्रों का आपके अपने YouTube channel Omtek Ki Duniya में हृदय से हार्दिक स्वागत करता हूँ। मित्रों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो वीडियो को अंत तक अवश्य देखिए और हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर लीजिए।
महाराष्ट्र की भूमि पर नाथ संप्रदाय, दत्त संप्रदाय, महानुभव संप्रदाय, समर्थ संप्रदाय आदि कई पंथ संप्रदायों का उदय एवं विस्तार हुआ, किंतु भागवत भक्ति संप्रदाय यानी संत ज्ञानेश्वर जी प्रणीत वारकरी भक्ति संप्रदाय इस भूमि पर उदित हुआ सबसे विशाल संप्रदाय है। वारकरी हिंदू धर्म की आध्यात्मिक परंपरा है। भगवान श्री विठल के भक्त को वारकरी कहते हैं तथा इस संप्रदाय को वारकरी संप्रदाय कहा जाता है। वारकरी शब्द में वारी शब्द अंतर्भूत है। वारी का अर्थ है यात्रा करना अथवा फेरे लगाना, जो अपने आस्था स्थान की भक्तिपूर्ण यात्रा पुनः पुनः करता है उसे वारकरी कहते हैं। सफेद धोती, अंगरखा, उपरना तथा टोपी, इसी के साथ कंधे पर भगवा रंग की ध्वजा, हाथ में वीणा तथा मुख में हरि का नाम लेते हुए वारकरी लोग वारी के लिए निकलते हैं। वारकरी लोग अपने मस्तक, गले, छाती, दोनों भुजाएं, कान एवं पेट पर चंदन लगाते हैं। वारकरी संप्रदाय का उद्भव महाराष्ट्र राज्य के पंढरपुर नामक स्थान पर विक्रम संवत की तेरहवीं शताब्दी में हुआ था। भक्तराज पुंडलिक को वारकरी संप्रदाय का ऐतिहासिक संस्थापक भी माना जाता है। इस संप्रदाय के प्रवर्तकों में संत ज्ञानेश्वर का स्थान महत्वपूर्ण है। उन्होंने ज्ञानेश्वरी और अमृतानुभव नाम के दो महत्वपूर्ण ग्रंथों की रचना कर वारकरी संप्रदाय के सिद्धांतों को स्पष्ट कर दिया था। इस संप्रदाय में पंचदेवों की पूजा की जाती है। कालांतर में यह संप्रदाय चैतन्य संप्रदाय, स्वरूप संप्रदाय, आनंद संप्रदाय तथा प्रकाश संप्रदाय जैसी शाखाओं के माध्यम से भक्ति का प्रचार प्रसार करने लगा। महाराष्ट्र के पंढरपुर शहर में स्थित विठ्ठल मंदिर भगवान श्री कृष्ण को समर्पित है। यहाँ श्री कृष्ण को विठोबा कहते हैं, इसीलिए इसे विठोबा मंदिर भी कहा जाता है। यह हिंदू मंदिर विठ्ठल रुक्मिणी मंदिर के रूप में जाना जाता है। इस स्थान को दक्षिण की काशी भी कहते हैं। प्रत्येक वर्ष देवशयनी एकादशी के मौके पर पंढरपुर में लाखों लोग भगवान विठ्ठल की महापूजा देखने के लिए तथा आशीर्वाद लेने के लिए एकत्रित होते हैं। पंढरपुर की यात्रा आषाढ़ में तथा कार्तिक शुक्ल एकादशी को होती है। कोल्हापुर के उत्तर पश्चिम में पंचगंगा नदी पर निर्मित पंचगंगा घाट प्रसिद्ध घाट है। इस घाट के आसपास कई छोटे बड़े मंदिर हैं, जिसमें से कुछ नदी के बीच भी स्थित हैं। पंचगंगा घाट पूरी तरह से पत्थरों से निर्मित है। यह बहुत बड़ा है और प्राकृतिक सौंदर्य से भरपूर है। यहीं पर संत एकनाथ जी ने वारकरी संप्रदाय का महान ग्रंथ श्री एकनाथी भागवत लिखकर पूरा किया।
ऐसी मान्यता है कि पंढरपुर की यात्राएं पिछले 800 सालों से लगातार आयोजित की जाती आ रही हैं। भगवान विठ्ठल के दर्शन के लिए देश के कोने कोने से पताका Dindi लेकर इस तीर्थस्थल पर लोग पैदल चलकर पहुंचते हैं। इस यात्रा क्रम में कुछ लोग अलंडी में जमा होते हैं और पुणे तथा जेजुरी होते हुए पंढरपुर पहुंचते हैं। इनको ज्ञानदेव Mauli की Dindi के नाम से जाना जाता है। श्री हरि विठ्ठल या विठोबा की स्तुति में गाए गए छंदों को अभंग कहते हैं। महाराष्ट्र के वारकरी संप्रदाय के संतों ने तेरहवीं सदी के दौरान समाज को जगाने के लिए जो छंद क्षेत्रीय भाषा में गाए उन्हें अभंग के नाम से जाना जाता है। यह एक प्रकार से हिंदी के छंद की तरह है। अभंग में मात्राओं के स्थान पर अक्षरों की संख्या गिनी जाती है। अक्षरों की संख्या का पालन कठोरता से नहीं किया जाता, बल्कि यो कहना सही होगा कि उच्चारण की सुविधानुसार अक्षरों की संख्या कम ज्यादा हो सकती है। अभंग दो प्रकार के होते हैं, चार चरणों के और दो चरणों के अभंग। चार चरणों वाले अभंग की प्रथम तीन चरणों में छह छह अक्षर होते हैं, जबकि अंतिम चरण में चार अक्षर होते हैं। भक्त पुंडलीक, संत तुकाराम महाराज, संत ज्ञानेश्वर, संत नरहरि सोनार, संत गोरोबा कुंभार, संत एकनाथ, संत नामदेव, संत त्रिलोचन, संत निपट निरंजन, गोंदा महाराज। इनके अलावा संत मुक्ताबाई, संत मीराबाई, संत बहीनाबाई, संत जनाबाई ऐसे अनगिनत संत महाराष्ट्र के पावन भूमि में जन्मे और उन्होंने वारकरी संप्रदाय की ध्वजा लहराई। इसीलिए महाराष्ट्र को संतों की भूमि कहा जाता है। दोस्तों, आशा है कि आपको यह वीडियो पसंद आई है। इस तरह की हमारी अन्य वीडियो देखने के लिए इस चैनल को लाइक, कमेंट्स और सब्सक्राइब करें तथा बेल आइकॉन को भी ऑन कीजिए ताकि हमारे आने वाले हर नए वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। और इस वीडियो को हम ईश्वर समर्पित करते हैं। धन्यवाद।
पुंडलिक वरदे हरी विठ्ठल श्री ज्ञानदेव तुकाराम पंढरीनाथ महाराज की जय।